दोस्तों, प्रधानमंत्री द्वारा एक नया अनाउंसमेंट किया गया है पैन कार्ड धारकों के लिए। जी हाँ दोस्तों, वैसे तो पैन कार्ड ज़्यादातर लोग नहीं बनवाते हैं, जो लोग भी बैंक के ज़्यादा ट्रांजैक्शंस करते हैं या फिर अन्य बैंक के कामों के लिए ही वो पैन कार्ड बनवा चुके हैं। अगर आपने भी पैन कार्ड बनवाया हुआ है तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल होने वाली है, क्योंकि अगर आपने इस वीडियो के एंड तक नहीं देखा, अगर आपने पैन कार्ड को लेकर ये गलती की है तो आपको दस हज़ार रुपये तक का जुर्माना भरना पड़ सकता है। जी हाँ दोस्तों, पैन कार्ड को लेकर ये इस जी हाँ दोस्तों, पैन कार्ड को लेकर ये आई बड़ी अपडेट ने हर किसी के होश उड़ा कर रख दिए हैं। दोस्तों, प्रधानमंत्री द्वारा इससे पहले भी पैन कार्ड को लेकर ये सूचना दी गई थी कि जिन लोगों ने भी डबल पैन कार्ड बनवा रखा है, कई बार ऐसा होता है कि पहला पैन कार्ड अगर किसी का खो जाता है तो वो दूसरा पैन कार्ड बनवा लेता है। ऐसे में अगर आपने भी ये गलती कर रखी है तो आप फटाफट से पहला पैन कार्ड जो है आपका उसे सरेंडर कर दीजिए या फिर कैंसिल करवा दीजिए। अगर आपने दो पैन कार्ड एक शख्स का बनवा रखा है, यानी कि आपका दो पैन कार्ड बनवा रखा है आपने, तो आप एक पैन कार्ड कैंसिल करवा दीजिए, वरना सरकार के द्वारा आपके ऊपर दस हज़ार रुपये तक का जुर्माना लग सकता है। दोस्तों, प्रधानमंत्री द्वारा इस बात की घोषणा की गई है, अगर आप इनकम टैक्स नहीं भरते हैं या फिर आपकी इतनी आय नहीं है फिर भी आपने पैन कार्ड बनवा रखा है, तो आप अगर दो पैन कार्ड बनवा कर अपने घर में रखे हुए हैं, अगर आपका एक पैन कार्ड पहले आपने बनवा रखा था, चाहे वो खो गया हो या फिर उसकी जगह पर आपने दूसरा पैन कार्ड बनवा रखा है दोस्तों, तो आप अपना पहला पैन कार्ड ज़रूर कैंसिल करवा लीजिए, वरना आपको दस हज़ार रुपये तक का जुर्माना देना पड़ सकता है। इसी के साथ आपको बता दें कि पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक्ड कराने की डेट को भी आगे बढ़ा दिया गया है। फटाफट से अपने पैन कार्ड को आधार कार्ड से लिंक्ड करा लीजिए ताकि आपको आने वाले वक्त में हर काम करवाने में काफ़ी ज़्यादा आसानी होगी। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आज का ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल साबित होगा। कमेंट में अपनी राय शेयर कीजिए, अपने राज्य का नाम कमेंट में मेंशन करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। आपका कीमती समय देने के लिए हमें धन्यवाद।